Junooniyat Ki har had par. Mafia love story. आइए जानते हैं आगे इस स्टोरी में क्या हुआ। प्रथा खोए हुए ही अपने घर चली जाती है। वहीं उसकी माँ उसका इंतज़ार कर रही थी। वो दरवाज़ा खोलती हैं, पर प्रथा उनसे कुछ भी बात नहीं करती और अपने गुमसुम सी अपने कमरे में चली जाती है। वहीं प्रथा की माँ हैरान थी क्योंकि प्रथा कभी भी ऐसा नहीं करती थी। वो कितना भी थकी हुई क्यों ना हो, अपनी माँ से बात ज़रूर करती थी, लेकिन आज वो बदली बदली लग रही थी। पर प्रथा की माँ ने सोचा शायद वो थक गई होगी, इसलिए उन्होंने इतना ध्यान नहीं दिया और वो भी सोने चली गईं। वहीं पृथ्वी का कमरा, पृथ्वी बार बालकनी में खड़ा चाँद को देखे जा रहा था और चाँद में भी पृथ्वी को प्रथा ही नज़र आ रही थी। पृथ्वी को चाँद को देखते हुए पृथ्वी कहता है, बस एक हफ्ता बीबी, उसके बाद तुम्हें मेरे पास आना ही होगा, क्योंकि तुम पृथ्वी की हो और पृथ्वी की चीख उससे ज़्यादा देर तक नहीं दूर रह सकती। पृथ्वी की चीज़ उससे ज़्यादा देर तक दूर नहीं रह सकती। जो पृथ्वी का होता है वो उसे मिलकर ही रहता है, चाहे वो छीन कर लूँ या खुद आ जाए मेरे पास। अगली सुबह प्रथा ने अपने रेगुलर ऑफिस यूनिफॉर्म ही पहनी हुई थी। Grey pant, white shirt and grey blazer. बालों को एक एकदम कस कर बांधने के बाद उसका जूड़ा बना लिया था और आंखों पर मोटा सा एक चश्मा लगा था। प्रथा ऑफिस आते हुए रिसेप्शनिस्ट पर बैठी लड़की को मुस्कुराकर गुड मॉर्निंग विश करती है तो वो लड़की भी मुस्कुराकर गुड गुड मॉर्निंग विश कर देती है। प्रथा पृथ्वी की पर्सनल सेक्रेटरी थी, इसलिए बाकी ऑफिस स्टाफ भी प्रथा के साथ रिस्पेक्ट से ही बात करते थे और प्रथा का बिहेवियर भी ऑफिस में सभी लोगों के साथ बहुत अच्छा था, इसलिए सभी लोग प्रथा को ठीक से ही ट्रीट करते थे, कोई बदतमीज़ी नहीं करता था। प्रथा थी तो बहुत सुंदर, लेकिन एकदम सिंपल साधारण बनकर रहती थी, इसलिए प्रथा के साथ कोई भी फ्लर्ट नहीं करता था। प्रथा अपने कैबिन में जाकर अपनी चेयर पर बैठी है और अपना काम करना शुरू कर देती है। प्रथा सबसे पहले पृथ्वी का डेली शेड्यूल तैयार करती है और फिर कैंटीन में जाकर पृथ्वी के लिए कॉफ़ी बनाती है। ये प्रथा का डेली रूटीन था।
जब तक प्रथा रोज़ पृथ्वी के लिए कॉफ़ी बनाकर तैयार करती थी, तब पृथ्वी अपने कैबिन में आकर बैठा था और कैबिन में आते ही प्रथा सबसे पहले पृथ्वी को कॉफ़ी देती है और फिर अपना डेली शेड्यूल उसे बताती थी। और आज भी बिल्कुल वैसा ही होता है। जब तक प्रथा कॉफ़ी बनाकर तैयार करती है, तभी पृथ्वी ऑफ़िस के अंदर आता है और सीधा अपने कैबिन में चला जाता है। लेकिन आज एक चीज़ बदल गई थी। आज पृथ्वी, आज प्रथा को पृथ्वी के सामने जाने से डर लग रहा था। जाने क्यों एक घबराहट सी हो रही थी, लेकिन जाना था। इसलिए प्रथा अपनी सारी हिम्मत को इकट्ठा करती है और पृथ्वी के कैबिन की तरफ़ बढ़ जाती है। लेकिन पृथ्वी के कैबिन के सामने जाकर प्रथा के कदम वहीं रुक जाते हैं और प्रथा के कदम आगे ही नहीं बढ़ रहे थे। प्रथा वापस जाने लगती है, लेकिन प्रथा दो कदम चलकर फिर रुक जाती है और रोनी जैसी शकल बनाकर वापस पृथ्वी के कैबिन की तरफ़ जाने लगती है। प्रथा एक गहरी सांस लेकर खुद को संभालते हुए, समझाते हुए कहती है, रिलैक्स प्रथा, तू डर क्यों रही है? पृथ्वी सर ही तो हैं, कौन सा तुझे खा जाएँगे? कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। खुद को समझाने के बाद प्रथा पृथ्वी के कैबिन की डोर को नॉक करती है और तभी पृथ्वी की भारी आवाज़ उसे सुनाई देती है, कमिंग। प्रथा धीरे से कैबिन का डोर खोलती है और कॉफ़ी का ट्रे लेकर अंदर आती है। प्रथा कॉफ़ी का मग पृथ्वी के को देते हुए गुड मॉर्निंग विश करती है। गुड मॉर्निंग सर, आपकी कॉफ़ी और आपका आज का शेड्यूल। पृथ्वी किसी फ़ाइल को चेक कर रहा था, इसलिए पृथ्वी का पूरा ध्यान सिर्फ़ उस फ़ाइल पर था। पृथ्वी कॉफ़ी का मग उठाता है और कॉफ़ी को पीने लगता है। प्रथा देखती है कि पृथ्वी बिल्कुल नॉर्मल बिहेव कर रहा है, तो प्रथा एक गहरी सांस लेती है और कैबिन से जाने लगती है कि तभी पृथ्वी की कड़क आवाज़ प्रथा प्रथा के कानों में पड़ती है। मैंने तुम्हें जाने के लिए नहीं कहा बेबी। पृथ्वी की इस बात को सुनकर प्रथा को एक बहुत बड़ा झटका लगता है। प्रथा खुद में ही धीरे से कहती है, बीबी, सर ने मुझे बीबी कहा? प्रथा अपने ख्यालों में ही थी कि तभी प्रथा को अपने कानों में पृथ्वी की आवाज़ आती है, बीवी को बीवी ही कहूँगा ना।
प्रथा अपना सर घुमाकर देखती है तो पृथ्वी प्रथा के बिल्कुल पास में खड़ा था। पृथ्वी को अपने इतने करीब देखकर प्रथा एकदम डर जाती है और अपने कदम पीछे लेने लगती है। लेकिन प्रथा अपने कदम पीछे लेती इससे पहले ही पृथ्वी प्रथा को अपने कमर में हाथ डालता है और उसे खुद से चिपका देता है। अचानक से पृथ्वी की ऐसी हरकत देखकर चाहत हैरान हो जाती है। प्रथा के दोनों हाथ पृथ्वी के सीने पर थे। प्रथा को जब एहसास होता है कि उसके दोनों हाथ पृथ्वी के सीने पर हैं तो प्रथा अपने हाथों को पृथ्वी के सीने से हटाते हुए, हकलाते हुए बोलती है, सर ये आप क्या कर रहे हैं? सर छोड़िए मुझे प्लीज़। पृथ्वी प्रथा के चेहरे की तरफ झुकते हुए कहता है, और क्यों छोड़ूं मैं तुम्हें? सर प्लीज़ छोड़िए। प्रथा को इतना घबराता हुआ देखकर पृथ्वी को जैसे मज़ा आ रहा था, लेकिन फिर भी पृथ्वी ना चाहते हुए भी प्रथा को छोड़ देता है। पृथ्वी के छोड़ते ही प्रथा पृथ्वी से दो कदम पीछे हट जाती है। पृथ्वी अब सीरियस होते हुए प्रथा से कहता है, तुमने अपनी शादी के बारे में घर में बताया? पृथ्वी अपनी बात करके प्रथा को देखने लगता है। प्रथा अपनी गर्दन ना में हिला देती है और फिर बेबस नज़रों से पृथ्वी की तरफ देखकर कहती है, सर, सर आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? ये धोखा है सर। शादी के वक्त आपने कहा था ना कि ये शादी सिर्फ नाम की होगी, फिर आप क्यों ज़बरदस्ती हमें इस शादी में बांध रहे हैं? अब प्रथा की बात सुनकर पृथ्वी को गुस्सा आ जाता है। पृथ्वी प्रथा का हाथ पकड़कर उसे दीवार से लगा देता है। पृथ्वी ने एक हाथ से प्रथा की कलाई को पकड़ रखा था और दूसरे हाथ से अर्जुन का पृथ्वी का दीवार पर था। पृथ्वी गुस्से में प्रथा से कहता है, क्या कहा तुमने? बांध रहा हूँ मैं। अगर बंधा होता तो अब तक तुम अपने घर में नहीं, मेरे पास मेरे घर में होती। अकेली तुम इस शादी में नहीं हो, मैं भी इस शादी में हूँ और अब शादी हो चुकी है बीवी, और तुम सिर्फ मेरी हो। इस बात को जितना जल्दी अपने इस चने जैसे दिमाग में बैठा लोगी उतना ही अच्छा होगा, समझी? वरना मुझे और भी तरीके आते हैं अपनी बात मनवाने के। पृथ्वी झटके से प्रथा को छोड़ देता है और अपनी कुर्सी पर जाकर बैठ जाता है। प्रथा अपनी कलाई देखती है जिसे अभी-अभी पृथ्वी ने पकड़ा था। पृथ्वी के उंगलियों के निशान प्रथा की कोरी कलाई पर साफ-साफ नजर आ रहे थे।
प्रथा पृथ्वी को देखती है। पृथ्वी वापस से अपने काम में लग जाता है। प्रथा बिना पृथ्वी से कुछ कहे कैबिन से बाहर चली जाती है। प्रथा पृथ्वी के कैबिन से निकल ही रही थी कि सामने से विक्रम आ रहा था। विक्रम की नज़र जब प्रथा पर जाती है तो संक्रांत देख लेता है कि प्रथा की कलाई, प्रथा की कलाई पर ज़ोर से किसी ने पकड़ा था, इसलिए उसकी कलाई में निशान बन गए थे और उसकी आँखों में भी आँसू थे। संक्रांत पृथ्वी के कैबिन में जाता है और सीधा खड़ा हो जाता है। पृथ्वी संक्रांत को देखते हुए कहता है, क्या हुआ, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? संक्रांत, कुछ नहीं, अभी मैंने भाभी को यहाँ से बाहर जाते हुए देखा, उनकी आँखों में आँसू थे। तेरा और भाभी का झगड़ा हुआ है क्या? पृथ्वी सवालिया नज़रों से संक्रांत को देखते हुए कहता है, भाभी? कौन भाभी? संक्रांत अपनी आँखें रोल करते हुए सामने की चेयर को पीछे करते हुए और उस पर बैठ जाता है और फिर पृथ्वी की तरफ़ देखकर कहता है, मिस भा, भार्गव, मुझे लगा तेरे से शादी हो गई है तो अब मुझे उन्हें भाभी ही बोलना चाहिए, लेकिन शायद तुझे पसंद नहीं तो कोई बात नहीं, अब से मैं उन्हें मिस भार्गव ही कहकर बुलाऊँगा। और मैंने कब कहा कि मुझे पसंद नहीं है तेरा मिस भार्गव को भाभी बुलाना? मिस भार्गव अब मिस भार्गव नहीं, मिसेस पृथ्वी है, तो अब से उन्हें भाभी ही कहकर बुलाएगा तू। इतना कहकर पृथ्वी वापस से अपनी फ़ाइल में घुस जाता है। पृथ्वी की बात सुनकर संक्रांत के चेहरे पर एक हल्की सी स्माइल आ जाती है और संक्रांत पृथ्वी को चिढ़ते हुए चिढ़ाते हुए बोलता है, ओहो, एक ही दिन में इतना प्यार हो गया तुझे भाभी से। संक्रांत की बात सुनकर पृथ्वी फ़ाइल को बंद करके साइड में रखते हुए अपनी चेयर से खड़ा हो जाता है और संक्रांत के पास आकर संक्रांत से कहता है, प्यार, तू जानता है ना, ये प्यार, इश्क, मोहब्बत जैसे शब्द से भी मुझे नफ़रत है। मैं किसी से प्यार नहीं करता। प्यार इंसान को सिर्फ कमज़ोर बनाता है और प्यार के नाम पर लोग एक दूसरे को धोखा देते हैं।
पृथ्वी की बात सुनकर संक्रांत हैरानी से पृथ्वी को देखता है और संक्रांत पृथ्वी से कहता है तो क्या तू भाभी से प्यार नहीं करता? और अगर भाभी से प्यार नहीं करता तो उन्हें अपनी ज़िंदगी में क्यों लाना चाहता है? फिर संक्रांत कुछ सोचते हुए गुस्से में पृथ्वी से कहता है, प्यार तू भाभी से करता नहीं, लेकिन फिर भी तू भाभी को अपनी ज़िंदगी में रखना चाहता है। कहीं ऐसा तो नहीं उस दिन भाभी की खूबसूरती देखकर तू उन पर फिदा हो गया और तेरे अंदर की हवस जाग गई। संक्रांत की बात सुनकर पृथ्वी की आंखें गुस्से से लाल हो जाती हैं और पृथ्वी गुस्से में संक्रांत को देखते हुए कहता है, अगर मैं चाह, अगर मैं प्रथा से प्यार नहीं करता, लेकिन फिर भी उसे अपनी ज़िंदगी में लाना चाहता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उसके साथ अपनी हवस पूरी करना चाहता हूँ। नफ़रत है मुझे प्यार जैसे शब्द से भी। कहते हैं ना, एक माँ अपनी औलाद से ज़्यादा प्यार किसी से नहीं करती, लेकिन मेरी माँ ने मुझसे ज़्यादा प्यार अपने पैसों से किया, इसलिए मुझे दस साल की उम्र में छोड़कर चली गई थी। और दूसरी तरफ मेरा बाप जो प्यार के नाम पर शादी पर शादी किए जा रहा है और अफेयर्स पर अफेयर किए जा रहा है। पृथ्वी की बात सुनकर संक्रांत को एहसास होता है कि पृथ्वी के अपने रिश्ते इतने बिगड़े हुए हैं कि अगर उसे रिश्तों और प्यार जैसे शब्दों से नफरत हो गई है। संक्रांत पृथ्वी के कंधों पर हाथ रखकर पृथ्वी को समझाते हुए कहता है, लेकिन पृथ्वी हर इंसान एक जैसा नहीं होता। मुझे नहीं लगता कि प्रथा भाभी को पैसों में दिलचस्पी है या फिर प्रथा भाभी तुझे कभी धोखा दे सकती है। संक्रांत की बात सुनकर पृथ्वी एक शीशे की दीवार के सामने जाकर खड़ा हो जाता है, जहाँ से पूरा शहर दिख रहा था। पृथ्वी एक सिगरेट निकालकर उसे अपने होठों के बीच में दबा लेता है और फिर उसे जलाकर धुएं को भाप उड़ाते हुए कहता है, मैं जानता हूँ संक्रांत कि हर इंसान एक जैसा नहीं होता और प्रथा के लिए पैसे मायने नहीं रखते। पिछले चार साल से मैं प्रथा को बहुत अच्छे से जानता हूँ। चार सालों में अगर प्रथा चाहती तो बहुत कुछ कर सकती थी। मैंने कितने प्रोजेक्ट जो सिर्फ प्रथा के अंडर में रखे हैं, अगर प्रथा चाहती तो उन प्रोजेक्ट को मेरे राइवल कंपनी को दे सकती थी और बहुत सारे पैसे कमा सकती थी। इनफैक्ट अगर प्रथा कहती तो इस कंपनी से बहुत से पैसे कमा सकती थी, लेकिन प्रथा में चार साल तक पूरी ईमानदारी से इस कंपनी में काम किया और प्रथा की इसी ईमानदारी है जिस वजह से मैं प्रथा को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहता हूँ। प्रथा ईमानदार, खूबसूरत और समझदारी का परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। प्रथा पिछले चार सालों से मेरे साथ है और उसने बाकी लड़कियों जैसी बेवकूफ़ी नहीं है। शी इज़ डिफरेंट, जिससे मेकअप से खूबसूरती बढ़ाना नहीं बल्कि चश्मे से अपनी खूबसूरती को छुपाना सीखा है और उसे पसंद है। जो नेल पॉलिश से ज़्यादा शू पॉलिश पर ध्यान देती है, अपनी खूबसूरत जुल्फ़ों को चूड़े में बांधकर खुला रखती है, जिससे फ्रेंड्स के साथ पार्टी करने से ज़्यादा ऑफिस में काम करना पसंद है। फ़ोन की नोटिफिकेशन या फिर कॉल्स रिकॉर्ड में भी ऑफिस का वर्क ही होता है, मतलब दोस्त और बॉयफ्रेंड नहीं है। तो अब तुम ही बताओ, इतने परफेक्ट लड़की कहाँ मिलेगी? मैं प्रथा से प्यार नहीं करता और ना ही करना चाहता हूँ। प्रथा मेरी है, सिर्फ मेरी, और मेरा बनकर ही रहना होगा उसे। उसकी ज़िंदगी का हर एक रास्ता मुझ पर आकर ख़त्म होगा और मुझ पर ही उसे दूर जाने की इजाज़त नहीं है। प्रथा मेरी मोहब्बत नहीं, परफेक्ट ऑप्शन है। तो हेलो एवरीवन, आई होप आपको आज का इंटरेस्टिंग एपिसोड भी पसंद आया हो और आपको मतलब कैसा लगा इन दोनों का थोड़ा <laughs> नॉटी सा रो, मतलब romance तो romance तो नहीं था खैर, बट आपको बहुत जल्द ढेर सारा romance देखने को मिलेगा। मतलब इतना सारा देखने को मिलेगा कि आप लोग भी सोचोगे कि इतना romance कैसे आ गया। बट आज का एपिसोड आपको कैसा लगा और आपको क्या लगता है कि जो प्रथा है वो पृथ्वी की बात मानेगी और अपनी माँ को बता पाएगी कि उसने शादी कर ली है, इतनी बड़ी बात, तो क्या होगा आगे? और मतलब क्या पृथ्वी को प्रथा से कभी प्यार होगा या प्रथा को पृथ्वी से कभी प्यार होगा? आपको क्या लगता है? और आज का एपिसोड आपको कैसा लगा वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और हाँ गाइज़, आप लोग कमेंट बिल्कुल भी नहीं करते हो, बहुत कम कमेंट आते हैं, मुझे समझ नहीं आता। और मेरी तबीयत स्टेबल है, मतलब ठीक है, तो आप लोगों को एपिसोड मिलते रहेंगे। तो बने रहिए इस story में आगे जानने के लिए कि क्या हो।